मैंने पहले दिन कहा था कि ये खिलाडियों का अंदोलन नहीं है, इसके पीछे कांग्रेस है, इनके इस घटना से हरियाना की बेटियों को सरमिंदगी का सामना करना पड़ा है, कि बेटियों का गुनागार मैं नहीं हूँ, बेटियों के सम्मान का कोई अगर गुनागार है, तो बजरंग है, बिनेश है, या अंदोलन कारी है, एक दिन कांग्रेस को पच्ताना पड़ेगा, एक दिन कांग्रेस को पच्ताना पड़ेगा, आप कुस्ती जीत करके नहीं जब जंतर मंतर पर दोजार तेज में धर्ना प्रारम हुआ था तो मैंने पहले दिन कहा था कि ये खिलाडियों का अंदोलन नहीं है इसकी पीछे कांग्रेस है विशेशकर के भुपंदर हुड़ा, दिपंदर हुड़ा, प्रेंका जी, राहूल जी ये कांग्रेस का अंदोलन है, और आज ये बात सच साबित हुई कि इस पूरे अंदोलन में या हमारे खिलाब जो खडियंत हुआ इसमें कांग्रेस सामिल की और जिसको लीड भुपंदर हुड़ा कर रहे थे क्या लगता है कि शुनाम में कितना से डाल पाएंगे, हर्याना में जिससे कि शुनाम को टिकेट जियागे, कितना से डाल पाएंगे, देखिए, क्योंकि मैं बहुत दूर बैठा हूँ, लेकिन हर्याना की जनता को मैं कहना चाहता हूँ, कि भुपंदर हुड़ा और दिपंदर हुड़ा या बजरंग या बिनेश ये लड़कियों के सम्मान के लिए नहीं बैठेते हैं, इनके इस घटना से अर्याना की बेटियों को सरमिंदगी का सामना करना पड़ा है, उसके जिम्मेदार हम नहीं हैं, उसके जिम्मेदार बुपंदर हुड़ा है, दिपंदर हुड़ा है और ये आंदोरनकारी है, और उस दिन ये क्या जवाब देंगे? जब ये साबित हो जायेगा कि जिस दिस दिन की घटना मेरे उपर लगाई जा रही है, उस घटना में मैं दिल्ली में मौझूद ही नहीं हूँ, उस दिन क्या सामना करेंगे? कांग्रेस के द्वारा लिखी जा चुकी थी, बेटियों के सम्मान का कोई अगर गुनागार है, तो बजरंग है, बिनेश है, ये अंदोरनकारी है, और जो स्क्रिप्ट लिखा भूप अंदर हुड़ाने, ये जिम्मेदार है, मैं जिम्मेदार नहीं हूँ. अगर बीजेपी आपको परचार के लिए बेज़ेगी, बहुत नेता हैं बीजेपी के अंदर, लेकिन अगर कहेगी तो मैं जा सकता हूँ. चुनाम कितना सब्सक्राइब होगा, क्या लगता रहे हैं? ये कि एक दिन कांग्रेस को पच्टाना पड़ेगा. अब इस पर मैं कोई अपनी राय नहीं बेख्ट कर सकता हूँ. लेकिन 18 जनौरी को जब जन्तर मंतर पर परदरसन शुरू हुआ था, तो उस दिन तमाम ऐसे लोग थे जिनको लगा था कि साइद इसमें सच्चाई है. महिलाओं के साथ बत्तिमी जी हुई है, बेटियों के साथ बत्तिमी जी हुई है. आज वो लोग भी अपने आपको छले मसूद कर रहे हैं. इस तरीके से पहलवानों का नुकसान हुई है, इसका भरपाई कों करेगा ये पहलवान में करते रहें. देखे, इन्होंने हरियाना खेल के कारण या खेल का के चेतर में भारत का मुकुट है. और जिस तरीके से इन्होंने लगभग पहुने दो साल तक कुस्ती की कद्वजी को एक तरीके से ठप कर दिया. और क्या ये सत्य नहीं है कि एसिया चेंपियंशिप में, एसियन गेम्स में बजरंग बिना ट्राइल के गई थे? क्या ये सब्च नहीं है मैं खुद पूछना चाहता हूँ कुस्ती के जो जानकार है उनसे पूछना चाहता हूँ मिनेस्टोकाट से पूछना चाहता हूँ कि क्या एक खिलाडी एक दिन में दो वजन में ट्रैल दे सकता है क्या वजन के बाद पांच घंटे तक कुस्ती रुखवाई जा सकती है आप नियम की बात कर रही है क्या ये नियम है कि एक दिन में एक खिलाडी दो बेट कटेगरी में ट्रायल दे इसमें आपने हक नहीं मारा क्या पांच घंटे तक कुस्ती नहीं रुखवाई क्या रेलिवे के रेफरियों का इस्तेमाल नहीं हुआ आप कुष्टी जीत करके नहीं गई थी आप चीटिंग करके गई थी जूनियर खिलाडियों का हक मार करके गई थी भगवान ने वही सजा दी है आपको